हेलो एवरीवन, स्वागत है आप लोगों का मेरे यूट्यूब चैनल LWD Job में। संस्कृति ग्रुप ऑफ स्कूल से टीचर्स VACANCY आई है। इसके साथ में इसी वीडियो में हम बात करेंगे जीडी गोयनका पब्लिक स्कूल की, जहां से TGT, PGT, PRT, nursery teacher की VACANCY है। दोनों ही जगह जो है कोई भी एप्लीकेशन फ़ीस नहीं है, ना ही कोई रिटन एग्ज़ाम है, केवल इंटरव्यू के बेस पर सिलेक्शन रहेगा। सभी सब्जेक्ट की VACANCY है। संस्कृति ग्रुप ऑफ स्कूल में तीन कैंपस है, किसी में भी जो है आप चले जाएं वॉक इन इंटरव्यू के लिए। SALARY के साथ में जो है बहुत सारे BENEFITS भी जो है इसमें दिए जाएंगे। Provident fund, free transport, free education for one child, ठीक है। इसके साथ में ग्रेजुएटी भी रहेगी। और बाकी जो है जीडी गोयनका पब्लिक स्कूल, उसमें भी कोई फीस नहीं है। चलिए देख लेते हैं डिटेल में एडवर्टीजमेंट। ऑफिशियल वेबसाइट पर चलेंगे दोनों स्कूल की। ये जो है ऑफिशियल वेबसाइट है जीडी गोयनका पब्लिक स्कूल सरिता विहार, और ये न्यू दिल्ली में है। 2024-25 सेशन के लिए टीचर्स की VACANCY का नोटिफिकेशन। पीजीटी में कंप्यूटर साइंस, टीजीटी में कंप्यूटर साइंस, पीआरटी में जनरल सभी विषयों में VACANCY है, ईवीएस इन्वायरमेंटल स्टडीज़ के साथ में नर्सरी टीचर की VACANCY है। तो क्वालिफिकेशन तो आप सभी जानते हैं कि पीजीटी के लिए तो आपके पास जो है कंप्यूटर साइंस में पोस्ट ग्रेजुएट हो आप, ट्रेंड ग्रेजुएट टीचर्स के लिए बीएड चाहिए, पीआरटी के लिए प्राइमरी लेवल का डिग्री या डिप्लोमा, सभी विषयों की VACANCY है इसमें। और नर्सरी टीचर के लिए आपके पास एनटीटी या फिर, अ, कोई भी नर्सरी टीचर का आपके पास कोई ट्रेनिंग हो, ठीक है, टीचिंग ट्रेनिंग। इसमें जो है सैटरडे अक्टूबर 5 2024 2 से लेकर 4 पीएम तक जो है यहाँ पर इंटरव्यू चलेंगे। तो क्या करना है आपको, all candidate must bring their biodata along with recent passport size photograph. तो आपको जो है अपनी हाल ही की जो फोटोग्राफ है और बायोडेटा के साथ में आपको स-, अ, लेके जानी है। कैंडिडेट वो है applied earlier need not apply, जिन्होंने पहले अप्लाई किया हुआ है वो अप्लाई ना करें। पे स्केल यहाँ पर क्वालिफिकेशन और एक्सपीरियंस के बेस पर रहेगा। जैसे कि नर्सरी टीचर, अ, के लिए यहाँ पर जो है ट्वेल्थ के साथ में आपके पास एनटीटी होना ज़रूरी है, लेकिन कोई कैंडिडेट जिसने पोस्ट ग्रेजुएशन भी किया हुआ है, ठीक है, तो यहाँ पर और उनको अनुभव भी है एक साल का, दो साल का, कहीं पर भी टीचिंग का, तो ऐसे में जो है SALARY उनको उनके अकॉर्डिंग मिलेगी, ठीक है। पीजीटी टीचर्स के लिए जो है केवल पोस्ट ग्रेजुएशन होना चाहिए। ctet या टेट जो है इन स्कूल्स में नहीं मांगते हैं, चाहे डीपीएस है, जीडी गोयनका पब्लिक स्कूल है, ये बड़े स्कूल्स हैं, SALARY इनकी काफ़ी अच्छी रहती है। दिल्ली में है ये स्कूल, जॉब लोकेशन दिल्ली ही रहेगी। पे स्केल तो काफ़ी अच्छा देंगे ही क्वालिफिकेशन और एक्सपीरियंस के बेस पर। तो बिना ctet टेट के आप अप्लाई कर दें। GD Goenka public school, J block, Sarita Vihar, New Delhi.
ईमेल एड्रेस दिया हुआ है recruitment at the rate G D Goenka dash Sarita Vihar dot com. Official website का लिंक आपको नीचे दिख रहा है, टेलीफोन नंबर भी जो है इन्होंने दिया हुआ है। तो आप जो है नोटिफिकेशन आपको कैसे देखने को मिलेगा, तो जैसे ही ऑफिशियल वेबसाइट पर आएंगे, यहाँ पर राइट क्लिक करेंगे आप, तो आपको यहाँ पर करियर एंड अपॉर्चुनिटी, बस इस पर क्लिक करना है और ये करियर सेक्शन आपके सामने पूरा पेज आ जाएगा। ठीक है, अभी आपको क्या करना है, job application form, application form जो है आप यहाँ से डाउनलोड कर लें, इसको अच्छे से जो है फिल कर लें और जिस दिन इंटरव्यू है उस दिन चले जाएं। एप्लीकेशन फॉर्म आपने बायोडेटा अपना जो है रेडी कर रखा है, उसके साथ में अपने ओरिजिनल डॉक्यूमेंट, उनकी एक एक फ़ोटोकॉपी ज़रूर ले जाएं और फ़ोटो, ठीक है, एक फ़ोटो यहाँ पर लगा लेंगे। कोई फीस नहीं है, सब्जेक्ट आपको बता दिए हैं। अब चलिए दूसरा देख लेते हैं, जो कि VACANCY है संस्कृति ग्रुप ऑफ स्कूल्स, ये पुणे महाराष्ट्र में है। ऑफिशियल वेबसाइट पर ही जो है नोटिफिकेशन है, बाकी न्यूज़पेपर में भी जो है इसे पब्लिश किया गया है। तो हम तो यहाँ पर ऑफिशियल वेबसाइट पर ही देख लेंगे कि यहाँ पर इन्होंने क्या कहा है। तो स्टाफ रिक्रूटमेंट है एकेडमिक ईयर 2025-26 के लिए। किसी भी राज्य के कैंडिडेट यहाँ पर अप्लाई कर सकते हैं, कोई भी फीस नहीं है। Pre primary, PRT, TGT, PGT में सभी विषयों की VACANCY है for all subject. Pre primary teachers के लिए ईसीसीई कोर्स या diploma in early childhood education होना चाहिए। प्राइमरी टीचर में भी ऑल सब्जेक्ट की VACANCY है, बीएड क्वालिफाई होना चाहिए प्राइमरी टीचर्स के लिए। ट्रेंड ग्रेजुएट या पोस्ट ग्रेजुएट, ये भी सभी सब्जेक्ट में VACANCY है, इंक्लूडिंग IT. Graduation या पोस्ट ग्रेजुएशन आपने की हो और बीएड होना चाहिए, ठीक है। ctet या टेट नहीं मांग रहे हैं। तो ये तो टीचर्स की VACANCY है। इसके अलावा भी जो है अदर स्टाफ में VACANCY है, लाइब्रेरियन की है, special educator, school counsellor, life coach, lab assistant, transport manager, operation manager, store keeper, security officer, accountant की VACANCY है। तो इनमें तो अनुभव मांग रहे हैं, जैसे लैब असिस्टेंट है, ट्रांसपोर्ट मैनेजर है, स्टोर कीपर है, ठीक है, अकाउंटेंट है, दो साल का अनुभव मांग रहे हैं। एआई आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस टीचर की VACANCY है, फॉरेन लैंग्वेज टीचर की VACANCY है। तो ये कोई छोटा स्कूल नहीं है। और तो इसमें जो है वॉक इन इंटरव्यू के लिए आप जो है तीन जगह जा सकते हैं, इनके तीन कैंपस हैं, वुकुम में है, उंडरी में है और वागोली में है, ठीक है। एड्रेस जो आपको यहीं से नोट करना होगा, तीनों ही पुणे, पुणे में है। पुणे कहाँ है? महाराष्ट्र में। फ़ोन नंबर भी दिया हुआ है, तो आप अपनी सुविधा के अकॉर्डिंग देख लें। SALARY तो इसमें काफ़ी अच्छी देंगे ही, बाकी जो है इसमें benefits आपको बता ही दिए हैं। Salary best in the industry, provident fund, free transport, free education for one child for all confirmed academic staff और ग्रेजुएटी। अभी कैसे अप्लाई करना है, यहाँ लिखा है please come with a hard copy of your resume.
Last drawn salary proof and a passport size photograph for the walk in interview. तो जो है आपको क्या करना है, हार्ड कॉपी के साथ में अपना रिज्यूम लेंगे और अपने जितने भी डॉक्यूमेंट हैं ओरिजिनल उनको लेना है, फ़ोटो लेंगे साथ में। वॉक इन इंटरव्यू के लिए आप चले जाएंगे। इन तीनों ही कैंपस में किसी भी जगह आप जा सकते हैं। संडे अक्टूबर सिक्स टू थाउजेंड ट्वेंटी फोर नौ से तीन बजे तक, ठीक है। तो इसमें कहीं पर भेजना नहीं है कुछ भी, आपको डायरेक्ट वॉक इन इंटरव्यू के लिए पहुंचना है। यहाँ पर जो इन्होंने लिखा है कि required teacher with minimum three से four year of teaching experience in reputed school. तो बड़े-बड़े स्कूलों की VACANCY तो आती ही रहती है, आप लोगों को समय पर बताई भी जाती है, तो आपका अनुभव जो है तीन से चार साल का इसमें होना ज़रूरी है, ठीक है। चलिए, दोनों ही स्कूल की ऑफिशियल वेबसाइट का लिंक आप लोगों को प्रोवाइड कर दिया जाएगा इसी वीडियो के नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में। Thank you.